Hi students welcome back to our classes अब हम Unit टू के Part एट पे हैं, जिसके अंदर हम डिसलेक्सिक्स के बारे में पढ़ेंगे। अ, अभी मैंने आपको इससे पहले लर्निंग डिसेबिलिटीज़ के बारे में बताया था, जिसमें मैंने dyslexia का नाम भी मेंशन किया था। तो ये dyslexia होता क्या है? ये एक तरीके की लर्निंग डिसेबिलिटी है, जो लर्न करने की जो एक अक्षमता है उसको हम dyslexia कहते हैं। इस प्रॉब्लम जो बच्चों में होती है, जिस बच्चों में ये प्रॉब्लम होने वाली है, उनको जो इन्फॉर्मेशन वो देख रहे हैं, जब उन्होंने कोई शब्द देखा, उसे पढ़ के जनरली क्या होता है, आप एक शब्द देखते हो, वर्ड देखते हो, उसके देख के आपके दिमाग में कुछ प्रोसेस होता है और आप समझते हो, है ना। लेकिन इन बच्चों में वो जो रीडिंग है, वहीं पे उस चीज को रीड करना, प्रोसेस करने में ही दिक्कत आ जाती है। वो लोग साउंड्स को कनेक्ट करने में उनको दिक्कत आती है, ठीक है, एक साथ साउंड्स को जोड़ के शब्द बनाने में, ठीक है। और इन चैलेंजेस की वजह से उनको और भी जो बेसिक स्किल्स हैं जैसे राइटिंग, स्पेलिंग, उनमें भी इश्यूज आते हैं। इसको रीडिंग डिसऑर्डर भी कहते हैं। अलग-अलग लोगों में अलग-अलग डिग्री, अलग-अलग, अ, यू नो कितना अमाउंट होने वाला है वो सब में वैरी होगा। Dyslexia एक लर्निंग डिफिकल्टी है जो ज्यादातर शब्दों का फ्लुएंट जो उच्चारण है उसको अफेक्ट करती है, उसकी रीडिंग या स्पेलिंग को। Dyslexia के टाइप्स क्या रहते हैं आपके? Phonological, surface, visual, math, directional, ठीक है। अब एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले फोनोलॉजिकल dyslexia, जिसमें ट्रबल होती है शब्दों को यू नो उनके आगे सिलेबल्स में तोड़ के छोटे शब्दों में तोड़ने में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक बच्चे को बोलोगे, अ, एक वर्ड, उसको चिल्ला के बोलोगे, थोड़ा लाउड बोलोगे, वो सुन पाएगा वर्ड को, ठीक है। फिर उसको आपकी तरफ रिपीट करेगा। आपने बोला पापा, मम्मा, बच्चा सुनेगा पापा दो शब्दों में तोड़ के, फिर उसको रिपीट करेगा, ठीक है। लेकिन अगर उस बच्चे को dyslexia है तो वो उस वर्ड को तोड़ के साउंड को जोड़ने में, उसको समझने में, ग्रास्प करने में, उसको इन्हीं चीजों में दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। देन सरफेस dyslexia क्या होता है? कुछ बच्चे जो हैं वो रीडिंग से स्ट्रगल करते हैं क्योंकि वो शब्दों को देख के समझ और पहचान नहीं पाते हैं, ठीक है। ये दो रीजंस होते हैं इसके स्किल के लिए कि one is that some words have a tricky spellings. कुछ शब्दों में जो आपकी स्पेलिंग होती है ना वो बहुत ट्रिकी होती है, जैसे डेट, डेट यानी डी ई बी टी। अब आप पढ़ रहे हो डेट, लेकिन लिखते हो आप बी बी, डेप्ट आता है, है ना, बी भी आ रहा है, तो उसको समझना ये थोड़ी बात मुश्किल हो गई। दूसरी बात क्या है, फ्लुएंसी से पढ़ना। एक होता है पढ़ना, एक होता है फ्लुएंसी से पढ़ना, एक फ्लुएंट वे में पढ़ना, ठीक है। तो यहाँ पे उनको दिक्कत आती है। ये आपका सरफेस dyslexia हो गया। डायरेक्शनल dyslexia का मतलब क्या होता है, जब उनको ट्रबल होती है लेफ्ट से राइट बताने में। इसी को हम कभी-कभार स्पेशल dyslexia या ज्योग्राफिक, अ, आपका dyslexia भी बोलते हैं। ये काफी कॉमन प्रॉब्लम है, यानी वो प्रॉपरली डायरेक्शन नहीं दे पाते। विजुअल dyslexia में क्या होता है, you know वो सम पीपल क्लेम कि जो रीडिंग है उसको हम आई एक्सरसाइज करें या कुछ ऐसा करें तो उसे ठीक कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ऐसा नहीं हमने देखा है होते हुए, ठीक है। मैथ्स dyslexia, इसमें क्या हो रहा है, मैथ्स लर्निंग से है, यानी ऑब्वियसली इसका एक पर्टिकुलर वर्ड भी दिया गया है जिसको हम डिस्कैलकुलिया बोलते हैं, ठीक है। देन हमारा अदर टाइप ऑफ dyslexia में आपके आते हैं primary, secondary and tertiary dyslexia, ठीक है। तो बेसिक अगर हम देखें तो इसका लेना देना आपका रीडिंग और लर्निंग से है, यानी जिसमें आपको रीडिंग में लर्निंग में इश्यूज आता है, ठीक है। कॉजेस क्या रहते हैं? वैसे देखो एग्जैक्ट कॉज नहीं है इन चीजों का, लेकिन फिर भी जो हमने देखे हैं पूरे बहुत सारे बच्चों को ऑब्जर्व करते हुए, बहुत सारी चीजों और बहुत ज्यादा स्टडीज के बाद तो देखे गए हैं। नंबर वन जेनेटिक्स, dyslexia को कुछ जीन से कनेक्ट किया है कि कैसे जो जीन्स हमें इनहेरिट हो रहे हैं उन जीन्स की वजह से ये जो बीमारी है, या बीमारी नहीं, ये जो इशू है वो रेज होता है। दूसरा ब्रेन डिफरेंसेस, यानी साइंटिस्ट ने देखा है कि कुछ स्पेसिफिक ब्रेन्स जो है ना वो इन्वॉल्व हैं इस इशू में, यानी कुछ ब्रेन इमेजेस दिखाती हैं कि कुछ अलग स्ट्रक्चर होने की वजह से ये dyslexia प्रॉब्लम अराइज हो जाती है, ठीक है। देन जीन एनवायरमेंटल इंटरैक्शन, यानी कि जीन्स और एनवायरमेंट का जो इंटरैक्शन है उसकी वजह से भी, क्योंकि एनवायरमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है हमारी लर्निंग और मेमोरी में, तो ये भी बहुत रोल निभाती है इन इस तरह के इशू। सिम्टम्स ऑफ dyslexia की बात करेंगे तो देखो सिम्टम्स यहाँ पे बहुत अच्छे से डिवाइड किए गए हैं। प्री स्कूल में क्या सिम्टम्स रहते हैं? Task later than most of the students, यानी बाकी बच्चों के कंपैरिजन में बाद में काम पूरे हो पाते हैं। कुछ शब्दों को प्रोनाउंस करने में डिफिकल्टी आती है, जैसे you know बच्चे लॉन को मॉन पढ़ रहे हैं, ठीक है। वोकेबलरी जो है उनकी इतनी अच्छी नहीं होती है, शब्दों को इतने अच्छे से याद नहीं कर पाते। They have trouble learning alphabet, alphabets, numbers, days, colours, इन चीज़ों को स्पेल करने में, याद करने में ट्रबल रहती है उनको, ठीक है। उनको जो नर्सरी राइम्स होती हैं जो बाकी बच्चे बड़े आसानी से याद कर लेते हैं, उनको याद करने में, उनको बोलने में मुश्किल होती है। एंड जो उनके मोटर स्किल्स हैं, जैसे कि देखो जिप बंद करना, पेंसिल पकड़ना, इन चीज़ों में उनको दिक्कत होती है। और साथ ही साथ कैसे साउंड्स को ब्लेंड करना है, सेपरेट करना है, इस चीज़ में दिक्कत होती है। ये प्री स्कूल की हमने बात की, ठीक है। देखो केजी से फोर्थ स्टैंडर्ड के अगर बच्चों की बात करें तो इसमें क्या रहता है, ये लेटर्स और उनके जो साउंड्स हैं उनके बीच का कनेक्शन लर्न करने में ये काफ़ी स्लो रहते हैं। छोटे छोटे जो वर्ड्स होते हैं इन, एट, टू, इसमें बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। जो शब्द, जो रिवर्स शब्द हैं उनके अंदर ही गलतियां करते हैं, जैसे टी आई पी टिप है, वैसे उसका उल्टा पी आई टी पिट है ना, ऐसे शब्दों में ये कंफ्यूज हो जाते हैं। सिमिलरली जो सिमिलर लिखने वाले अल्फाबेट है हमारे डब्ल्यू, एम है ना, बी और डी, इनमें भी काफी गलतियां कर देते हैं। एम ए टी मैट है, उसको एम की जगह डब्ल्यू लिख देंगे, ठीक है। और जैसे you know F E L T felt, उसको ये as L E F T left, मतलब बेसिकली शब्दों को समझने में कंफ्यूजन हो जाती है इनको। फिफ्थ से लेके एट्थ ग्रेड की बात करेंगे तो Read at a lower level, यानी जितना इनसे उम्मीद किया जाए उससे थोड़ा लो लेवल पे ये पढ़ पाते हैं। इनको अगर बोले ना रीड इट लाउडली, तेज की पढ़ो, वो चीज़ ये नहीं कर पाते, उसको अवॉइड करते हैं, क्योंकि ये लोग इनको साथ ही साथ मैथ्स की प्रॉब्लम में काफ़ी ट्रबल होता है, ये ज़्यादा लिखना नहीं चाहते हैं। और अगर हम बात करें स्पेलिंग्स के, तो इनको स्पेलिंग्स लिखने में बहुत डिफिकल्टी रहती है। एक ही पेज पे तीन तरह की स्पेलिंग लिख सकते हैं ये लोग, ठीक है, मतलब तीन मैंने जस्ट एक नंबर कोट किया है, ठीक है। और इनका जो चीज़ों को याददाश्त करने का इनका वो होता है ना, वो भी थोड़ा स्लो रहता है प्रोसेस। बाकी ओल्डर चिल्ड्रन की बात करें, इनको लिखने, बोलने, पढ़ने में दिक्कत रहती है, स्कूल के जो काम मिलता है उसके साथ दिक्कत होती है, हैंडराइटिंग इनकी इतनी अच्छी नहीं होती है, फॉरेन लैंग्वेज को लर्न करने में प्रॉब्लम आती है, ठीक है, नंबर्स, सीक्वेंस, इन चीज़ों को याद करने में प्रॉब्लम आती है। तो यही आपका dyslexia के बारे में था। अब हेल्पिंग चिल्ड्रन विद dyslexia, जिन बच्चों को है उसके स-, dyslexia है उनको हम हेल्प कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये एक लर्निंगdisability है, है ना, तो बहुत सारे बच्चे जो हैं उनको हम मिसअंडरस्टूड कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल क्या है, किसी बच्चे को dyslexia है लेकिन अच्छे से कोई वो उसकी पहचान नहीं हो पाई है, इस वजह से उसके साथ काफी कह सकते हो आप अन्याय टाइप होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसको समझ तो कोई पा नहीं रहा है, सब उसके ऊपर बस यही बोल रहे हैं ये कर नहीं पा रहा है, टीचर्स लगातार शिकायत लगाते हैं पेरेंट्स को, पेरेंट्स भी फिर बहुत ज़्यादा अपने बच्चे से इरिटेट हो जाते हैं कि ये नहीं कर पा रहा है, ठीक है, ये नहीं कर रही है, नहीं कर रहा है। तो ये एक चीज़ हुई दिक्कत। उसके बाद में इसकी क्या दिक्कत आती है, एक दिक्कत होती है क्योंकि dyslexia has nothing to do with intelligence, यानी इंसान की इंटेलिजेंस से उसकी कितना वो इंटेलिजेंट है उससे कोई लेना देना नहीं है dyslexia का, है ना। तो इससे क्या होता है, पेरेंट्स जो हैं of the children with dyslexia और often perplexed when the child is poorly, यानी कि, अ, उनको बड़ा वो लगता है, अजीब लगता है, या उनको समझ ही नहीं आ पाता है कि उनका बच्चा एक सिंपल सी बुक क्यों नहीं पढ़ पा रहा है, जबकि वैसे तो बड़ा होशियार है मेरा बच्चा, लेकिन ये, ये नहीं कर पा रहा। जैसे हम होता है ना पेरेंट्स बोलते हैं कुछ। और dyslexia के लिए कोई क्योर नहीं है अगले, लेकिन अगर आप जल्दी स्टेज पे पहचान लो, उसको फिगर आउट करके बच्चों को, अ, यू नो इनकरेज करें, अच्छे से तरीके से उनका ध्यान रखें, उसको एक पीडियाट्रिशियन के पास, जो डॉक्टर के, जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं उसके पास लेके जाएँ, तो इस तरीके से हम चीज़ों को थोड़ा मैनेज कर सकते हैं। अब क्योंकि बच्चे जो है dyslexia उनको पढ़ने में, अ, दिक्कत होती है, रीड करने में, ठीक है, many can remain in a regular classroom but they will need help, यानी वो क्लासरूम में तो पढ़ सकते हैं रेगुलर क्लासरूम में, लेकिन उनको हेल्प की ज़रूरत रहेगी, ठीक है। और लर्निंग स्पेशलिस्ट जो हैं वो इनके लिए काफ़ी चीज़ें, अ, आसान कर सकते हैं, तो अगर हो सके तो लर्निंग स्पेशलिस्ट की मदद ली जाए। और इनको स्पेशल अकोमोडेशन देनी चाहिए क्लासरूम में, जिससे इनके जैसे टेस्ट कर रहे हैं तो बाकी बच्चों से थोड़ा ज़्यादा टाइम मिल गया और थोड़ा सपोर्ट मिल गया, क्योंकि ऑब्वियसली उनको जो चीज़ बाकी बच्चे कर लेंगे उस तरीके से पढ़ना लिखना उतनी स्पीड नहीं है उनकी, ठीक है। पेरेंट्स के लिए क्या टिप है, नंबर वन, एजुकेट योरसेल्फ। बहुत ज़रूरी है, माँ बाप को पता होना चाहिए कि ये बीमारी क्या है, बीमारी नहीं कहेंगे, ये डिसेबिलिटी क्या है, इसके, इससे क्या क्या बच्चे को होता है और क्या क्या बच्चे, बच्चा एक उस चीज से गुजर सकता है, तो उसको क्या एक्सपेक्ट करना है, क्या उसके ऊपर बर्डन डालना है, नहीं डालना है। फिर ये ध्यान रखना कि बच्चे को वो सारी हेल्प मिल रही है जो उसको चाहिए। बच्चे के साथ रीड करो, मतलब उसको रीड कर करके आप उसे सुनाओ। होमवर्क में उसको सपोर्ट करो। बच्चे को जो एक्टिविटी अच्छी लगती है वो करने में उसको हेल्प करो, इनकरेज करो। जितना हो सकता है बच्चे को पॉजिटिव फीडबैक दीजिए, इनकरेज करिए कि हाँ जो अच्छा जो कर रहे हो अच्छा कर रहे हो। और अगर बच्चे में किसी भी तरह का इमोशनल डिस्ट्रेस या आपको दिखता है कि कोई भी दिक्कत दिख रही है बच्चे में, तो तुरंत उसको हेल्प करना है, ठीक है। So that is all for this lecture. I hope आपको dyslexia क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, तो इसको अच्छे से करेंगे। And thank you students and keep watching.